हेलो दोस्तों, आप सभी का RADHA VALLABH GROUP OF INSTITUTE की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मैं सुजीत आप सभी को फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ। तो जैसा कि हम लोग फिजिक्स में इस समय MODERN PHYSICS पढ़ रहे हैं, तो MODERN PHYSICS में हम लोगों ने लेजर को स्टार्ट किया है। तो लेजर के कई सारे टॉपिक को हमने कवर कर लिया है, जो कि बहुत ही आवश्यक थे लेजर को समझने के लिए। तो उसी के रिस्पेक्ट में आगे हम कुछ टॉपिक को कवर करेंगे। तो जैसा कि हम लोगों ने अभी कई सारी चीज़ों को कवर किया है, तो अब हमें जो नेक्स्ट टॉपिक देखना है वो है हमारा स्वतः उत्सर्जन, या इसको हम बोलते हैं स्पॉन्टेनियस इमिशन। तो ये आपका होता क्या है, आइए देखते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी परमाणु जो होता है, परमाणु में दो भाग होते हैं, नाभिक और आपका कक्षाएं जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो उन कक्षाओं में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको चक्कर लगाने के लिए एक मिनिमम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो वो जो मिनिमम ऊर्जा प्राप्त होती है उन्हें, वो नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच जो सहवैद्युत आकर्षण बल होता है उसके द्वारा प्राप्त होता है। तो अब यहाँ पे जब किसी परमाणु को बाह्य सोर्स से, किसी भी बाह्य सोर्स से जब इसको एनर्जी दी जाती है तो परमाणु क्या होता है, उत्तेजित अवस्था में चला जाता है। उत्तेजित अवस्था में जाने का मतलब ये है कि जो उसके अंदर के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उनके पास जो अपनी ऊर्जा होती है उससे ज़्यादा उनके पास क्या होती है, ऊर्जा की मात्रा बढ़ जाती है बाहर की एनर्जी को कलेक्ट करने के बाद। तो वो क्या करते हैं कि अपनी मूल अवस्था को छोड़ करके अपने उच्च ऊर्जा स्तर की कक्षा में प्रवेश कर जाते हैं। तो जैसा हम जानते हैं कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जब अपने उच्च ऊर्जा स्तर की कक्षा में प्रवेश करता है तो वहाँ पे वो minimum ten to power eight second तक ही रह पाता है। तो ten to power eight second रहने के पश्चात वो फिर पुनः क्या करता है कि अपने प्रारंभिक कक्षा में वापस चला आता है। तो जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं कि सामान्यतः किसी बात करें, यहाँ पे जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, सामान्यतः किसी पदार्थ के परमाणु अपनी मूल क्वांटम अवस्था में होते हैं। जब पदार्थ को किसी ऊर्जा स्रोत द्वारा ऊर्जा दी जाती है तो वह परमाणु एच न्यू ऊर्जा अवशोषित करने के बाद उत्तेजित अवस्था में आ जाता है तथा उत्तेजित अवस्था तथा ten to power eight second तक, तक इसी अवस्था में बना रहता है। तत्पश्चात अपनी मूल अवस्था में पुनः वापस लौट आता है। तो जैसा कि हमने बताया कि जब इसको एनर्जी दी जाती है तो कितना सेकंड तक रहता है, ten to power minus eight second तक वहाँ पर रहता है। तो अब एक डायग्राम के थ्रू इसको समझते हैं कि हमारा क्या है यहाँ पर ये, कि ये मान लेते हैं हमारी क्या है, मूल अवस्था है। ये जो आपका इवन ऊर्जा स्तर दिख रहा है क्या है, हमारी मूल अवस्था है। इसमें आपका ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर स्थित है। तो हमने क्या किया, बाहर से एच न्यू एनर्जी इसको दी। तो एच न्यू एनर्जी देने के बाद क्या किया कि ये जो इलेक्ट्रॉन है इस, इस एच न्यू एनर्जी को क्या कर लिया, अवशोषित कर लिया। अब अवशोषित करने के पश्चात अब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन था वो जंप करके कहाँ चला गया, ई टू कक्षा में, जो कि उच्च ऊर्जा स्तर की कक्षा होती है।
तो अब यहाँ पे ये क्या किया, जंप करके चला गया। अगर मैं किसी पदार्थ को मानूँ और मैंने मान लिया कि उसमें कितने परमाणु हमारे, तीन परमाणु हैं, तीनों को हमने ए से शो किया है और तीनों को हमने क्या किया है, H nu H nu H nu energy हम दे रहे हैं। तो एच न्यू एनर्जी देने के बाद अब क्या हुआ, जब ये एच न्यू एनर्जी प्राप्त कर लिया तो एच न्यू एनर्जी प्राप्त करने के बाद ये क्या किया, अपने उच्चतम ऊर्जा स्तर की कक्षा में पहुँच गया है। तो पहुँचने के बाद जब ये क्या करता है, ten to power minus eight second तक रुकने के पश्चात जब वापस आता है तो वापस आने के बाद ये करता क्या है, तो लौटते समय परमाणु, देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, लौटते समय परमाणु वी आवृत्ति का प्रकाश फोटान उत्सर्जित करता है। और ये जो उत्सर्जन होता है ये स्वतः होता है। जब प्रकाश क्या होता है, जब आपका जो इलेक्ट्रॉन होता है उच्च ऊर्जा स्तर से नीचे वाली ऊर्जा स्तर में जब अपनी मूल अवस्था में लौटता है तो जो प्रकाश को अवशोषित किया था, जो ऊर्जा को अवशोषित किया था, उसी को क्या करता है, फिर से इमिट करता है, उत्सर्जित करता है। तो जबकि और ये ऊर्जा जो उत्सर्जित होती है इसका जो मान होता है E two minus E one के बराबर होता है, क्योंकि पहले इलेक्ट्रॉन आपका मूल अवस्था में था, एनर्जी पा करके ई टू में गया, ई टू से जब फिर पुनः ई वन में आएगा तो जितनी एनर्जी इन्होंने अवशोषित किया था उतनी एनर्जी को क्या करता है, उत्सर्जित करता है। इस प्रक्रिया को स्वतः उत्सर्जन कहते हैं, जिसमें उत्सर्जित फोटानों की दिशाएँ क्या होती हैं, अनियमित होती हैं। अनियमित कहने का मतलब कि यहाँ पे जो भी आपका प्रकाश फोटान उत्सर्जित होगा उसकी कोई दिशा निश्चित नहीं होगी कि वो किस दिशा में उत्सर्जित होगा। तो जैसा कि यहाँ पे डायग्राम के थ्रू समझते हैं कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या है था, ई टू में था। अब क्या होगा, स्वतः उत्सर्जन होगा कितने सेकंड पश्चात, ten to power minus eight second पश्चात ये क्या होगा, अब स्वतः उत्सर्जन होगा। अब स्वतः उत्सर्जन होने के जब इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, अपनी मूल अवस्था में वापस आएगा तो एच न्यू एनर्जी क्या करेगा, उत्सर्जित करेगा प्रकाश के रूप में। तो जैसा कि हम यहाँ पे देखें अगर, तो हमारे क्या है, ये कोई पदार्थ है, तो ये पदार्थ हमारा क्या करे, इसमें ये कितनी परमाणु है, मैंने तीन मैंने मान लिया है, ए ए ए। तो अब ये तीनों क्या कर रहे हैं, उत्सर्जित होने के पश्चात एच न्यू एनर्जी प्रकाश फोटान के रूप में उत्सर्जित कर रहे हैं, लेकिन ये तीनों की दिशाएँ क्या है, एक समान न होकर के अनियमित है। ये ऊपर जा रहा है, ये सामने, ये नीचे जा रहा है, तो इनकी क्या है, दिशाएँ असमान है, जिसकी वजह से इनकी दिशाएँ असमान होने की वजह से ये जो प्रकाश उत्पन्न होता है, ये प्रकाश आपस में कला संबद्ध नहीं होते हैं। तो स्वतः उत्सर्जन में यही प्रॉब्लम होती है कि आपका जो प्रकाश होता है वो कला संबद्ध नहीं होता है। जबकि हमने लेजर जो पढ़ा था, लेजर के हमने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे, तो वहाँ पे हमारी सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट यही थी कि आपके जो उसमें लेजर पुंज होते हैं, लेजर किरण होती है, उनके जो प्रकाश पुंज होते हैं वो उच्चतम कला संबंध होते हैं। तो स्वतः उत्सर्जन के द्वारा हमारा क्या होती है कि जनरल जो लाइट होती है, जो हमारे जो सामान्यतः ऑर्डिनरी जो प्रकाश होते हैं, जिस तरीके से उत्सर्जित होते हैं, जैसे बल्ब हुआ, कोई नॉर्मल बल्ब हुआ, तो वहाँ से प्रकाश जब उत्सर्जित होते हैं तो वहाँ से जो प्रकाश निकलती है वो अनियमित दिशाओं में निकलती है, चारों तरफ निकलती है।
तो अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि हमारा कंक्लूजन क्या है, तो हमारा कंक्लूजन यही है कि स्वतः उत्सर्जन में उत्सर्जन अनियमित होता है तथा विभिन्न परमाणुओं के लिए विभिन्न समयों पर होता है। अतः विभिन्न परमाणुओं में स्वतः उत्सर्जन द्वारा प्राप्त प्रकाश कला असंबद्ध होता है, मतलब कि आपस में इनकी कला संबद्धता नहीं होती है। अब हमें पढ़ना है नेक्स्ट टॉपिक, उद्दीप्त उत्सर्जन। अब ये उद्दीप्त उत्सर्जन क्या होता है, इसकी प्रोसेस को देखते हैं और फिर देखते हैं कि ये, ये क्या है। तो उद्दीप्त उत्सर्जन में हम ध्यान से पहले पढ़ने की कोशिश करेंगे कि क्या लिखा है यहाँ पे। जब कोई परमाणु उत्तेजित अवस्था में, ध्यान से पढ़िएगा इसको, जब कोई परमाणु उत्तेजित अवस्था में हो और उससे, उससे उसी आवृत्ति का प्रकाश फोटान टकराए जो कि, जो कि उस परमाणु द्वारा उत्सर्जित होने वाला हो, तो परमाणु तुरंत ही निम्न ऊर्जा स्तर E1 में आ जाता है तथा ठीक उसी आवृत्ति का प्रकाश फोटान उत्सर्जित करके अपने ऊपर गिरने वाले प्रकाश को उद्दीप्त कर देता है। इस, इस, सॉरी, इस वाले प्रकाश को उद्दीप्त कर देता है। इस प्रकार की उत्सर्जन को उद्दीप्त उत्सर्जन कहते हैं और यह स्वतः उत्सर्जन से पहले होता है। कहने का मतलब ये है कि आप इसको समझने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पे क्या है कि जब कोई परमाणु उत्तेजित अवस्था में हो, मतलब यहाँ पे आपका जो परमाणु है पहले से क्या है, उत्तेजित अवस्था में है। कहने का मतलब है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो आपका मूल अवस्था में ना होकर के किसी उच्चतम ऊर्जा स्तर की कक्षा में ऑलरेडी पहुँच चुका है। तो अब हमें क्या करना है कि अगर हमने कुछ नहीं किया होता तो जो इलेक्ट्रॉन आपका उच्चतम ऊर्जा स्तर की कक्षा में है तो वो ten to power minus eight second के पश्चात पुनः अपनी मूल अवस्था में वापस आता और इसके दौरान वो क्या करता, एच न्यू प्रकाश का फोटॉन उत्सर्जित करता। लेकिन हमने क्या किया कि जैसे ही आपका इलेक्ट्रॉन उत्तेजित अवस्था में गया तो हमने क्या किया कि एच न्यू एनर्जी इसको प्रोवाइड करा दी। हमने न्यू आवृत्ति की वही आवृत्ति की ऊर्जा इसको दिया है जिस आवृत्ति की का प्रकाश वहाँ से स्वतः उत्पन्न होता। तो ऐसे में क्या हुआ कि जैसे ही हमने एच न्यू एनर्जी उसको दिया तो एच न्यू एनर्जी देने के पश्चात वो जो आपका इलेक्ट्रॉन जो उच्चतम ऊर्जा के स्तर में जा कर के बैठा हुआ था वो उसको क्या करेगा कि उसको तुरंत ही अपने निम्न ऊर्जा स्तर की कक्षा में, मूल अवस्था की कक्षा में उसको तुरंत ही क्या करेगा, वापस भेज देगा। और जैसे ही इसको वापस भेजेगा तो अब इलेक्ट्रॉन क्या है कि एच न्यू एनर्जी लेकर के पहुंचा था वहाँ पे, तो पुनः क्या करेगा, वो अपनी अवस्था में लौटते समय एच न्यू एनर्जी को वो उत्सर्जित करेगा। और एच न्यू एनर्जी हमने एक्स्ट्रा क्या किया था, आपतित किया था। तो यहाँ पे जो उत्सर्जित प्रकाश फोटान होता है और साथ साथ हमारा जो आपतित प्रकाश फोटान होता है, दोनों की आवृत्ति एक समान होती है और दोनों एक ही दिशा में उत्सर्जित होते हैं। तो इस वजह से क्या होती है, जो आपतित प्रकाश फोटान होता है और उत्सर्जित प्रकाश फोटान होता है, दोनों आपस में क्या होते हैं, कला संबद्ध होते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे हम लोग चित्र में से समझते हैं इसको कि अब यहाँ पे क्या था, कोई ऑलरेडी हमारा क्या था, ई टू कक्षा में कोई इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ था, वो तेज अवस्था में था, हमने क्या कर दिया, एच न्यू एनर्जी इसको दे दिया। अब H nu H nu energy जब दिया तो उद्दीप्त उत्सर्जन के दौरान होता क्या है कि अब ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, तुरंत ही क्या करेगा, अपने मूल अवस्था में वापस आएगा, और वापस आएगा तो एच न्यू एनर्जी तो उत्सर्जित करेगा ही करेगा, और साथ में हमने एच न्यू एनर्जी क्या किया था, आपतित किया था, वो भी क्या होती है, उसकी भी डायरेक्शन क्या होती है, उत्सर्जित प्रकाश फोटान की दिशा में ही होती है, जिसके वजह से दोनों आपस में क्या होते हैं, कला संबद्ध होते हैं। तो जैसा कि एक परमाणु हमने ले, एक पदार्थ हमने ले लिया है, उसमें हमारे तीन एटम है, ए ए ए, और तीनों में हमने क्या किया, एच न्यू एनर्जी दे दिया है, और ऑलरेडी इसमें क्या था, उत्तेजन अवस्था में परमाणु थे। तो यहाँ से क्या होते हैं, दो दो हमारे क्या होते हैं, प्रकाश पुंज निकलते हैं, और सभी की दिशाएँ क्या होती है, एक समान होती है, और सभी की आवृत्ति भी क्या होती है, एक समान होती है। तो अगर हम मान लें कि कोई हमारा क्या है कि एक सिंगल हमने क्या किया, किसी भी हमारा कोई जो पदार्थ है उसमें हमारे क्या है, जितने भी हमारे परमाणु है सभी क्या है, उत्तेजित अवस्था में है। तो हमने एच न्यू क्या किया यहाँ पे कि एच न्यू के एक प्रकाश फोटान उसको आपतित कराया। तो आपतित कराने के पश्चात उसने क्या किया कि एक उत्तेजित जो परमाणु है उससे टकराया, तो वहाँ से उसने क्या किया, ये आपतित प्रकाश फोटान और ये उत्सर्जित प्रकाश फोटान। अब ये आगे जाएंगे तो आगे जाएंगे तो ये अन्य किसी परमाणु से टकराएंगे, तो वहाँ से भी आपतित उत्सर्जित आपतित उत्सर्जित। इसी प्रकार से क्या होती है कि आपकी प्रकाश फोटान ऊर्जाएं यहाँ से लगातार प्रवर्धित होती रहती हैं। और ऐसे जब भी हमारा क्या होता है, इस तरीके से हमारा कोई भी जो लाइट होती है वो क्या होती है, ऐसे करते करते हमारी क्या होती है, बहुत उसकी इंटेंसिटी बहुत ही हाई हो जाती है, और ये सिंगल डायरेक्शन होता है, कला संबद्ध होता है, और क्या होती है, इसके किरणें आपस में समांतर होती हैं। तो चारे यहाँ पे हमने जितने भी कंडीशन देखे हैं वो सारे कंडीशन हमारे लेजर लाइट के लिए परफेक्ट होती हैं, क्योंकि हमने वहाँ पे भी चार कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे कि इसकी जो लाइट होती है वो सिंगल डायरेक्शन में ट्रेवल करती है। जैसा कि हमने यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारी जो लाइट हो क्या है, और ये सिंगल डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है किसी एक डायरेक्शन में, और उसमें क्या होता है कि उच्च कला संबद्धता होता है। तो यहाँ भी क्या देख रहे हैं कि हम उच्च कला संबद्ध है। और उसके बाद हमने देखा था कि वहाँ पे जो लाइटें होती हैं वो क्या होती हैं, मोनोक्रोमेटिक होती हैं। तो यहाँ से जो आपकी लाइट जो उत्पन्न होती है, जो किरण उत्पन्न होती है, उसका भी कलर क्या होता है, सिंगल कलर होता है, मोनोक्रोमेटिक ही होता है। तो ये जो आपका लेजर लाइट होता है वो उद्दीप्त उत्सर्जन के आधार पे ही बेस्ड होता है। तो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि उत्सर्जित प्रकाश फोटान, उत्सर्जित प्रकाश फोटान की दिशा वही होती है जो आपतित प्रकाश फोटान की होती है। अतः उत्सर्जित उद्दीप्त प्रकाश आपतित प्रकाश के कला संबद्ध होता है। तो अब हमें समझ में आ गया है कि हमारा जो स्वतः उत्सर्जन होता है वो ऑर्डिनरी लाइट के लिए होता है और हमारा जो उद्दीप्त उत्सर्जन होता है हमारा क्या होता है, स्पेशली लेजर लाइट के लिए होता है। और लेजर लाइट की जो हमारे कार्य सिद्धांत होते हैं वो उद्दीप्त उत्सर्जन पर ही हमारे आधारित होते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास इतना ही। अब नेक्स्ट क्लास में हम कुछ और टॉपिक कवर करेंगे। आज के लिए धन्यवाद।